हली है है तो आज हम आज से हम स्टा on आज हम है आरिजिण के क्वेच्शन तो आज वाले इस वाले क्वेच्ट यह क्वेच्षन लीए जो जितने प्रकार यह के से relief है तो इसे इसमें जैसे कि हम उस्फ метज क्वेचार के सेली जिस न में तो जैसे पहला कुछ नहीं देखते हैं जैसे दो डाइस दिया गया है आप यहां लिखा हुआ है फाइंड अपोजिट अप्टू तो यहां पर है वन थ्री फाइव यहां पर सिक्स फोर टू और आप देखने कि कोई भी एक दुसरे से मैच नहीं कर रहा है नमबर इसमें से तो ऐसे में क्या होता है कि जो क्यूद डाइस की इस्तिती है वो ठीक उसके सामने वाला उसके अपोजीट हो जाता है डाइक्षन में लाइट डाइस जब आप लूडों खेलते हैं एक तरफ माली यह एक है तो दूसके सामने च्छे हो जाएगा तो इस तरह का इका देश सकते हैं तीन के सामने चार हो जाएगा चार हो गया और फिर यहां 5 5 की अपोजीट हो गया तो हम देखेंगे यहां पर दो डाइस का कुस्चन है बट इसमें क्या हम लोग दिख रहे हैं कि इस पर यहां जो दो है जो सेम हैं आपे सिमिलर दीख रहा होतको यहां यहां 4 1 6 है यहां पर 4 1 5 है 4 1 4 1 यहां पर सेम है तो इसमें बोला है कि find opposite of 5 5 के opposite क्या होगा तो आप कोई भी जब क्यूब लीजेगा तो उसके अगर आप देखिया कि मालीजे हम एक क्यूब लिए उसमें 4 1 हम वो दिख रहा है और उसके जो side में 6 देख रहा है और अगले ही 5 है यह 6 के opposite इस तरफ के क्यूब में यहां पर 5 होगा ठीक है तो इससे हम अंदाज लगा सकते हैं कि यहां पर 4 1 4 1 तो इसके यहां पर 6 बचाते हैं यहां पर 5 है इसका मतलब है कि 5 का जो opposite है वो 6 होगा 5 का opposite 6 होगा एक मिनट में चेंज कर लेता हूं ओके तो continue करते हैं यह 4 के opposite 6 हो जाएगा और यह हमारा एंसर हो जाएगा तो ठीक है इसी तरह का next question में आते हैं यहां पर भी एक आपका क्यूब दिया गया है दो क्यूब है और इसमें 5 फाइंड फोजिट फोर फोर के opposite में देखना है पर यहां गौर्ड करने बाला बात यह है कि इसमें यहां है ए तो एसे में हमें बनाने का क्या तरीका है हमें एक को यहां पकड़ना है और यहां से clockwise हमें स्टार्ट करना है तो यहां से हम clockwise स्टार्ट करते हैं clockwise इसतर चलता है तो पहले आ गया 6 फर्स नंबर पे और सकेंड जब आया यहां पर आ गया 3 फिर यहां पर भी हम जब एक है यह तो अगर आपको इसके इसमें बोलेगा फाइंड पोजिट हो तो फूर के पजिट होगा शिक्स की एंसर जागा आप इसमें अब इसका पुछ से खुद निकाल लिजेगा कि वनका अपोजिट अगर पूचिए तो क्या होगा जो यहां शिक्स का फोर हो गया तरी का फाइब ह इस तरह से आप निकाल सकते हैं कि यहां देख रहा कि भाड़ी इस जांपल ऑफ अस्टेंडरडडाइस अब आपको बताया था जैसे जो भी सम को जोड़ने पर सेवन आ जाना चाहिए वह स्टेंडरडाइस होगा तो हमें चार तक इसमें हमें बताना है कि कौन सा स्टेंड चार गए यहां पर चार और 2 और एक यहां दिया हुआ है यहां हमें चाहिए, क्यूंकि से इसरो एक तो इसका से साथ हो जा यहां ихयां है इसका आप लग्सलिए में संद्छें कि यह गलत हो जाएगा फॉट्ट में आते हैं जैसे चार-चार का पॉजीट 3, इसमें 3 नहीं दीख रहा है, इसका मतलब यह बन सकता है इसमें 2 céu का पॉजीट 5 पांच भी नहीं है, एक का पॉजीट 6 होना चएचे भी नहीं हो नहीं, इसका मतलब यह स्टेंडर्राइशे तक कि इसके पॉजिट में जा सकता है इसमें उपने जा सकता है और और यहां पॉजुट में यह नहीं होगा पांच-पांच के यहां पी यकले पी नहीं होगा इसके यह चार-पांच, इसनली करते देदें, उससे मतलब नहीं है pest of B निकालना है, इसमेt propriet of B का से निकलेगा कि Хाँ मैं अलिसमें देखिएंगे कि क्या क्या common आ रहा है जैसे हई आप देख सकते हैं कि यहां क्यीज है इसमें A, C, B है और यहां एक Q है इसमें B, C, D है तो आप देख सकते हैं कि B, C B, C common आ रहा है यहां पर भी B, C common आ रहा है तो जो बच किया हो दुनों opposite हो जाएगा तो D यहां पर और यहां पर A तो A का opposite आ गया D A का opposite आ गया D चलिए हमें तो clear हो गया कि A का opposite D होगा इसका मतलब answer कुछ और होगा फिर आप चेक करते हैं यहां पर देखिए और कुछ मिल रहा है F, B, D यहां पर देखिए F, B, D मिल रहा है और यहां पर B, C, D में B, D यहां पी है B, D यहां पी है F के बराबर हो जाएगा C यहां F के बराबर हो जाएगा C और हमें पूछा क्या गया है B का तो हम B का खुद से निकाल सकते हैं, A हो गया, B हो गया, C हो गया, D हो गया, बच गया क्या, E, तो यहां पर E is the right answer, तो आपको इसी पर इसी तरह का कोच्चन कोई भी कोच्चन इस तरह से आगा तो आप राम से बना सकते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में